नमस्कार और स्वागते आपका आप देख रहे हर कबर पंजाब का एक हास बुलेटिन और मैं हूँ आपके साथ अनाय शर्मा शुवात करेंगे बुलेटिन की विस्तार से देश की प्रधान मंतिके रिंद्रमूदी पंजाब में लोगसुभा के एलेक्शन के लिए सबसे पहले पट्याला से आगास करने जा रहे हैं यहाँ पर पियम मारानी परनित कौर के पक्ष में लोगों को संबोधित करेंगे और पंजाब से लोगों को बीजी की तत्याशी को वोट डालने के लिए पील करेंगे पियम की रेली को लेकर प्रशासन ने लगभग 4200 पुलिस कर्मियों के अलावा अन्य सुरक्षा एजेंसियों और पैराबलेटरी फोर्सेस की टुकडियों को रहनात किया है तो वहीं पट्याला शहर के सभी आने जाने वाले मुखे रास्तों पर बेरिगेचिंग सहीत पुलिस की कड़ी निगरानी की गई है पजानल मंत्री नरेंद्र मूदी का पट्याला आज दौरा है और उसी को लेकर सभी तयारियां की गई है सुरक्शा के म milk नजर तमाम तयारियां कर लेगए है पहरा मिल्लिट्रि फोर्स भी तेनास्की कर लेगए है तो ही मुखे मार्गो पर भी सुरक्शा के कड़े इंतजाम किये गई है आज परणितकार के पक्ष में वोट की अपील करते हैं रज़ानमंती दर्दर आएंगे वहीं अपको बता रहे हैं कि पत्चे सारी को चुनार होने हैं और पद्दान डाले जाएंगे पज़ाब के लिए जिसको लेकर अपने पार्टी के पक्ष में सुरखशा के लिए पज़ सुदक शबल तरनाद किये गए हैं खना में SSP अमित कॉंडल और SDM दॉक्टर बलजिंदर सिंग डिल्लों की अगवाई में फ्लैग मार्च निकाला गया जोसमें BSF और CISF की टुक्डियों भी शामिल हैं तो वहीं आपके बतारें कि सौसे अथिक पुलिस कर्मी फ्लैग मार्च में शामिल हुए फ्लैग मार्च है तरान सारवजन एक स्थलों पर तलाची भी ली गई बस्ट्रेंट समें संदिक द्वाहनों की तलाची ली गई लोगसबा चुनाव को मदिनजर चुनाव आचा सहीता की पालना करने हे तू हिदायत की गई SFP अमित कौर कॉंडल ने कहा कि पुलिस चिला करना में लोगसबा चुनाव शांतिपून और पारदर्शिता से कराने के से इस प्रकार की गतिविधियां की जा रही है मानियोग इलेक्शन कमिशन और इंडिया दी हदायतां दे तेहत एक कॉंफिडेंस बिल्डिंग मेजर ली ही फ्लाग माज कट रहे कल सानू एक गुजराद पुलिस दी स्टेट आम पुलिस दी कंपनी सानू महया कराई गई है अपने सीओ पंजाब वलो ते एक ताहना ना साधी ब्रीफिंग हो गई अपने जड़े पंजाब स्पेस्फिक हुंदा या खने दी जो भी सानू सेंसिटिविटी दस नी है ओ इना नो दसी गई है मेरे वलों भी और स्टेम खना वलो ते होन असी ना दे जड़े खना सब डिविजन दे सेंसिटिव एरिया जाई है जित्ते सानू लगदा है कि कॉन्फिदेंस फिल्डिंग मेजर होना चाहिदा है पोलिस वलों ओ देते असी ना नो लाइके जावांगे और जिमें जिमें सानू होर भी कंपनिया पैरा मिल दी मिल दियां जान गया असी उत्ते होते समराला पायल भी इस तरह दी फ्लैग मार्चिस कट दे रहांगे अर्दा उपियोग बिलकुल सचजे टांग नाल बिना किसे डार पैल आलच चाहिए होए करन और मैं ही खन्ना निवासिया नो पील करदा है कि खन्ना दा सिबल परशाशन खन्ने दा पुलिस परशाशन हमेशा जिड़ा है अमरे सर में पेजर को लेकर लोगों को काफे दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जिसे लेकर शहीद उधम संग कॉलोनी के निवासियों ने पंजाब सरकार के खिलाफ अपने गलियों में विरूत प्रशन किया है तो नहीं इस मौके पर शेतर वासियों ने कहा कि हमारे शेतर में पिछले धाई साह से पानी नहीं है और आप हमारे पानी की टंक्खियों को देख सकते हैं और वे सूखे हैं आमाल में पार्चे की सरकार आने के बाद से हमारे शेतर में पानी की भारी कमी है हमने कई बार नगर निगम के नगर निगम पार्षद को भी शेतर के रधायक के पास बलाया लेकिन पानी की समर्षया को किसी ने हल नहीं किया उसके साथ ही उन्होंने आगे कहा कि इस बार वह उनको वूट देंगे जो कि उनके पानी की समस्या का समाधान करेंगे कि साथ ही मसले आलकनगे पर मसले की करने जिड़ा पाणी आरिया इसी औ कि दो मी बंदक रहाता तुछी ही जी नोट करो पर भी नहीं थोजे मेले कंसलर सारे को घए हैं को आएफिसला आरा लागे जरनदे हैं पीपाही पाई दा अडाड़ा मसला ही जएगा मसला हालो जेगा नम शालू है मिजूई तम सिंहांगा रहती हो अएकर पानी की बड़ी समस्या पानी की हाल लिका ले तुछ पानी प्लीज पर पर लेकर कुछ वर से अचनल करें प्लीज यही क्या क्या पानी को अशक्षिक वारी नहीं मैं को कि पिछली गज़े सब्सक्राइब कर दोड़ाई साल हो गए है कि आपने बड़ा सो समझ के वह पाइपी का जाड़ु आ रहे ने कुछ समस्याल करी नी बोट ले लेके चल जाते हैं बस अपने बड़ेक नियादा गुर्द पांज नंबर गली से नंबर गली सब्सक्राइब 302 नंबर मकान मेरा समस्या पानी या पारे ने रहे यह पीने या अपना पानी तुह करो पानी पान्य तूम पानी को से लिधा कि पानाव से आने ते लिधे तरिज भाश्व करें पेवाद इस लोगाई आ हएं तो उपार हुआए अपने दफ्तर वो कोई गाल नहीं हो आपन कर दांगे कर दांगे ये करांगे वो करांगे कोई भी नहीं वड़े आज अमिज सर के सिखों के तीछरे राजा गुरू अमर्दास साहिब की जयनती सचकंश्री हर्मिंदर साहिब में शद्धा पूर्वक बनाई जा रही है इस अफसर पर बात करते के प्रबंदक दर्बार साहिब भगवनमान ने सभी को भलाई के लिए प्रात्ना की वही शद्धालों ने कहा कि गुरू अमर्दास सिखों के तीसरे गुरू है जिनका जन्म 1489 ए को ग्राम बसार के जिला अमर्दसर में भाला परिवार में पिता ते गुरू अमर्दस पाशा महराजी ने परताश फर्ब है जो सार्जे सिख संक्ताहं बडे उच्छा दे नाल, कियार दे नाल, मना रिए ने आज दे दिन गुरु अमर्दास पाशा महाराजी ने बासर केड़ी तर्टी दे अवतार तारन कीता और गुरु अमर्दास पाशा महाराजी दे जीमन दे बिते जो सानु सेद मिल दी ओए सेवा दी जो उन्हाने बारां साल गुरु अंगर दे पाशा महाराजी जी हजुरी किरा के सेवा पावना दे नाज गुरु नो समर्पत होके सेवा किती जिसने पर थाए बादवित उन्हानों गुरु नानक पाशा महाराजी जी गुरु गर्दी देवार समाना जड़ायों नसीब होया वेगर जी का खालसा वेगर जी की फते सचकंड सिरी हरं ंदर साहओ सिरी दर्बाद साथहे आज ताम तरशी गुर्व अमर दास जिरा परकास क्वर पर्बर बड़ी सब्सक्राइभ बर्भात तिस्त कारणा मनाया जारeremi है जिते गुर्मत समागम की ते जारे ने आज जो ते सचकन सीरी हरमंदर साथ बेखे बसेश तारते दीमाला की ती जारी है इना तो अलावा शामनु शीरी रहरासादी पाथ तो अपरांते बसेश तारते आतस्वाजी होगी तो सार यह संक्तानु तान-तान सिबू अमर्दासी परकाश गर्परवदियां लाक लाक बनाईया हों जी वह गुर्जी का खालसा वह गुर्जी की ता चुक्री रुकेंगे इस ब्रेक लिए जल्द हाजरूंगे आपके पास इस ब्रेक के बाद चुक्री पास ब्रेक बश्यवदिया रचा रचा ना शुच्टान आपके दोसास पास्टर्व मस्टेश जोकीं बस थ्रे इसी स्टेप्स जाए ड़तवाटर बाटर फ्राइड गाना डान लोड हूआ नई पर तब जब दुप मैं इटली बनाती हूँ पर हमारे समय तो हड्याना में बेटी बचाने वाला है वाला तक बैठा है नसीव आलियों सब तुम्हें बोट के बदले मोदी मिला तारीफ ही करती रहोगी या जाकर बोट भी डालोगी मोदी को जारे दाती, जारे अरे, मुझे भी तो लेचल पट्याला के इंद्रा कॉलोनी में 25 से 30 अग्यात वक्तियों की तरफ से कॉलोनी वासियों के उपर हमला कर दिया गया इस दुर्गतना में अग्यात वक्तियों की तरफ से दो गाड़ियों के शीशे तोड़े गए महले के उपर एच से दंगो और तेज़तार हत्यारों के साथ वार किया गया जिसमें के तीन लोग जखमी हो गए हैं वहीं जखमीयों को पट्याला के राजंजरो ऑस्पिटल में बर्ती करवाया गया इस औरान मीडिया से बात करते हुए महला वासियों ने कहा कि हम पंजाब सरकार्श से अपील करते हैं कि ऐसे दोशियों को जल सजल नकेल डाली जाए और वहीं मामले को लेकर पट्याला के त्रिपूरी थाना के इंचार्ज गुर्परिट से ने कहा कि आरोपियों के उपर कारवाय की जाएगे पेशन्ट दाखला गगन ते एक निशत्तर से ने कि दोनों जिनका हस्ताल जेरे लाजा जिनना दे दस्टन मताबक रात कोई दो गड़ियां ते आगे बंदेना ना चगड़ा करके जगए अजिनना ने जिड़ा मुडली उदे वेच ना लाया एक कोई मनी ना दा लड़का ते गुला ना दा लड़का जिनाने के अंदे भी साड़े आगे काफी गड़ियां दे पान तोड़किती है कि मौक्के ते जब गए थे बीड़ियां बोत ला इंगे ना टोटीयाँ पाइया से इत्टा रोड़े भी पाई इंग जड़नी के शिज़े पार वेरिफाइसो ना भी प्रोट आ प्टवल ना तो भी कर तोड़का ना ड़का ना भी बांप ना भी पे जोड़ना पात्या अमर्च सर के सुल्टान नविंद रोड पर एक परिवार में पती पत्नी में जगड़ा हो गया था इस दोरान पती ने पत्नी के साथ अबद्धर्दा की जिसके बाद पड़ोसियों ने उनके घर पर चड़ कर उसे काफी पीचा जिससे की उसे काफी चोटे आई और युवक को घायल अवस्तान में पत्तान में पत्ती कराया गया महीं पुलिस प्रशासन मौके पर पहुशा और उन्होंने कहा कि मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद आरुप्लियों के खिलास सक्त कारवाई खी जाएगी मैं सुल्टान ग्रोड कित्ते विच रहने हैं शेह नंबर गली कोड़ा बरी सेंग अच्छा दोना मिया विवीर विच थोड़ा वचा लड़ाई हम डीपी सीगी और थोड़ा दिप्रेशर दिमरीजे गया अच्छा दोना में जाएगी मेरेनाल लड़ाई हो जी फिर गली कोड़ा वाले लगया कि मेरेनाल गलाई गड़ाई देशिगे फिर ओनान कुट्टन वासे आगे वला अंदर आण के कुट्ट्या बाद वेचे 15 मिंटा बाद फिर सामने वाले लड़ा दो मुंड़ा आगे ड्रिंक किती इसी इगे अच्छा दोनाने ते ड्रिंक कारके फिर नालदे कांदर टापके ते फिर नान आण के मारे बहुत मुंड़ा पपूर गवंडिया ते इसी इनाल दो तेन बंदे नाल पो रहा इना जालके तिरना कोटमार की किया जोगे उपल अस्ताल वेचे जीरे लाजी दागलिया जो इसी ब्याना सनकार ली गए हैं ते डाटर साब नो आंट पेड़े तच्छे आपे जे ठीक नियागी अमिर्सर के हॉल गेट के पास फलमंडी में जम कर गुंडा गरती होई इस औरान करीब 12 लोग घायल हुए हैं बताया जा रहा है कि गुंडो ने कृपाल की बोतर और बेसबॉल के साथ लोगों पर हमला किया था और हमले के बाद 40,000 नगडी लूट कर गुंडे फरार हो गए थे वहीं पीडी तो दुकानदारों का कहना है कि इसकी शिकायत पुलिस अदिकारियों से कर दी गई थी लेकिन कोई हिसी पुलिस अदिकारी मौके पर नहीं पहुँचे पलमंडी में ये सरे आम गुंडा गती देखी गई जहां पर 12 लोग घायल हुए है जो नहीं अस्पताल में भर्टी कराया गया है इलाज के लिए तो गुंडों ने 40,000 रुगदे नगदी लेकर वहाँ से फरार भी हो गया जिनकी तलाश लगातार की जा रही है सुल्तानपूर लोधी के बेबे नान की चौक में ट्रक और ट्रैक्टर की टुकर से भयानक सड़क हाथसा हो गया बताया जा रहा है कि हाथसा ट्रक की ब्रेक फिल होने से हुआ गटना के जद दोरान ट्रैक्टर चालक ने खूद कर अपनी जान बचा ली गदिमत ये रही कि कोई भी जनहाने इस खटना में नहीं होगी लेकिन ट्रैक्टर का अगला हिस्सा चकना चूर हो गया पुलिस मौके पर पहुची और मामली की जान शुरू कर दी है लेकित्र पहले अपने तीन ट्रैक्टर चाल आगज हो आग प्रमौके जो गोड़ेकिन अपने ट्रैक्टरज एक तो प्रसेंट नी या कोई ची आ फी रही है था इन ड़िए तर्यक्टर नी खी खांपाद अन्या जी शो कि शुचीरवए वजसंट जा अन्या इसक शुचीर नामि चुंट हो रही है था राक्टर दिए यह थे लिड कार्णी अच्छी घंट बहुत प्यानक होया लेकिन एक परमादमरी पिरपावं के जाने निसान होया था जाने वाले ट्रेन ने कीरतपूर साहिब में एक अग्याद बुज़र्ग व्यक्ति को मौके पर ही मौत हो गई बताया गया कि दौलतपूर हमासर प्रदेश से अमबाला केंट जाने वाली पैसिंजर ट्रेन के चपेट में एक अग्याद व्यक्ति आ गया जिसको ट्रेन की आवास नहीं सुनाई दी बताने कि उक्त बुज़र्ग व्यक्ति के कान में एक सुनने की मशीन भी लगी हुई थी जानकारी के अनुसार उक्त व्यक्ति की उम्र करीब 65 वर्ष है यह हाथसा देलवे पोल के पास हुआ है जिसकारण उक्त बुज़र्ग का शवफ पड़ा है अभी तक शवफ की पहचान नहीं हुई है हरी के भिक्र विंट रोड पर अग्यात वाहन के साथ कार की चुकर में पती पतनी और उनके बेटे की मौत हो गई जबकि उनके भतीजे की हालत गंभी बताई जा रही है वहीं सडक सुरक्षा बल ने मौके पर पहुँचकर शवफ को सिविल अस्पिताल पहुचाया और घायलों को अबचार के लिए अस्पिताल पहुचाया जानकरी के अनुसार कारचालक में शान सिंग अपने परिवार के साथ संगरूर से चकर पूरा आ रहे थे और गाव भू हवेलियाम वे मोड पर एक अग्यात वाहन से उनकी चकर हो गई फिलाल पुलिस मामले की जाच में जुटी हुई है कि अनुसार के लिए जल्द हासी जोंगे आपके पास इस ब्रेक के बाद जब पाने उबालता हूँ तो भाई भतीजाबाद, छेत्रबाद, जादपाद सब खतम हो जाते हैं और जब अग्रक उटता हूँ तो समझो चमचो और बचोलियों की कुटाई हो रही हो मेहनत की आग में चाय पकती है सारे खर्चियां और पर्चियां चन के अलग हो जाती है तो हरियाडा के युवाओं को मेरिट पे नौकरी मिल रही है मोदी जी को वोट देने का तड़क रिजन दे दिये चाचा ने कमल का बटन दबान, भाजपा को जितान एक बार फिर सोगे थे आप कबरे के बाद रुख करेंगे खबरों की और पंजार की सबसे होट सीट माने जा रही बटन दा लोगसबा सीट के लिए सभी सियासी पार्चियों द्वारा जोरो शोरो से प्रचार किया जा रहा है महीं विदान सभा में विरोधी पक्ष के नेता बटना लोगसबा सीट से कॉंग्रिस के उमिद्वार जीत महिंद्र सिंग सिद्धू के हक में चनाव जलसे को संबोधन करते के लिए पहुंचे और संबोधित करते हुए पताब सिंग वाजवा ने केंद्रो और प्रदेश सरकार को कार गुजारी पर निशाना साथते हुए का कि दोनों ही सरकार विरोधी हैं सुखपाल सिंग दोरा प्रवासियों को लेकर दिये गए बयान पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि वह इस बयान के साथ सहमत नहीं हैं वह सुखपाल सिंग खैरा से अपने विचार हैं मामला अमिर सर का है जहां मनजिंदर नाम के एक यूवक के परिवार से जुड़ा मामला सामने आया है जिसका चोटा बेटा मनजिंदर दो सार पहले विदेश में पैसा कमाने और परिवार की रोसी दोटी को लेकर दुबई गया था लेकिन एक दिन पहले ही उसे दुबई पुलिस ने चोरी की कार के मामले में उठा लिया और जेल भेज दिया है जिसे लेकर परिवार काफ़ी चिंतित है और दरदर की ठोकरे खाने को मश्बूर हैं परिवार ने भारत सरकार के विदेश मंतराले के अमरित सरकारेले में अपने बेटे की रहाई की मांग की है इस बारे में जानकारी देते हुए समाजिक कारेकरता हर्दिप सिंग भंगाली ने बताया कि उनके बेटे को जल से जल भारत वापस लाया जाए जानदर पुलिस ने पुलिस पर हमला करने वाले तीन रोश्यों को गिरफतार कर लिया है बता देंगे कुछ दिन पहले पुलिस को जानकारी मिली थी कि एक घर में नशा चल रहा है और आरोपी बच्चों को नशी की लट लगा रही है जिसके चलते पुलिस ने घर में छापे मारी की जिसके चलते आरोपी ने पुलिस पर हमला कर दिया जिसमें पुलिस वाले घायल हुए हैं तो वहीं आरोपी मौके से फरार हो गए जिसके बाद पुलिस ने आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है और वहीं उन्हें तलाश के बाद धर दबोश लिया और अलग-अलग धाराओं के तेहित मामला भी उन पर दर्श किया गया है अड़ों सहर दी मौके। कि कुछ लोग देखे लिए इन देखे हमने दोट सेंग खबर सुल्तानपूर लोधी से है जहां कि गाव रामपूर जागीर के युवक धर्मविर सिंग ने मीडिया को जान करें देते हैं बताया कि वो अपनी पतनी के डिलिवरी के लिए विदेश से पंजाब लाया गया था लेकिन एक नीजी नर्सिंग होम में बच्ची का जन हुआ धर्मविर सिंग ने ऑस्पिटल स्टाफ पर लापरवाही कारूप लगाते हुए कहा क्यों नोंने ना तो उसकी पतनी का ख्याल रखा और ना ही उनके बच्चे का जिस वजह से बच्ची की दुखत मौत हो गई इस वहार माजर और बच्चा दोने बिलकुल साधे को लो ठीड़ा के तुट गए रहे हैं वो त्ड़े एंजाम लागी स्टाफ अड़ान ट्रेन अ जाट को बिलकुल सारे क्वालिफट अट्रेन ट्रेंड है कि कोई घर नी है कि बिलकुल सारे क्वालिफट स्टाफ है यह तो फिलार इस गुलेटे में हमारे साथ बसत नहीं, नमस्कार